इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं order 8 के बारे में, जो सीपीसी का है, ठीक है, जहां पे हम बात करेंगे likhit kathan अर्थात written statement जो प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है ना, अपोजिट पार्टी के द्वारा, वो क्या होता है, मुजरा क्या होता है और प्रतिदावा, ये तीन चीज़ें हम आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं। तो बने रहिएगा एंड तक हमारे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले हम बात करें likhit kathan. तो likhit kathan क्या होता है, नॉर्मली हम बात करें जब किसी पे कोई आरोप लगाया जाता है, कोई चार्ज लगा दिया जाता है, तो वहाँ पर जो अपोजिट पार्टी के द्वारा जो उनका जवाब होता है, जवाब पेश किया जाता है, ठीक है ना, वो likhit kathan होता है, वो लिखित रूप में प्रस्तुत किया जाता है न्यायालय के समक्ष, ठीक है। ये होता है आपका likhit kathan. उसके बाद मुजरा और प्रतिदावा का प्रावधान हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले बात करें नियम 1 की, ठीक है ना। रूल फर्स्ट क्या कहता है, likhit kathan. likhit kathan संबंधित प्रावधान यहाँ पे किया गया है, जहाँ पे बताया गया है कि likhit kathan कितने दिन के भीतर आपको प्रस्तुत करना होगा। यहाँ पे क्या है कि प्रतिवादी अपनी प्रतिरक्षा का likhit kathan उस पर समन की तामील होने के 30 दिन के भीतर प्रस्तुत करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो वादी है वो ऑर्डर 7 में हमने पढ़ा था कि वहाँ पे केस फाइल करता है, ठीक है ना, वाद पत्र से संबंधित पढ़ा था। अब यहाँ पे तो वाद पत्र फाइल हो गया था, लेकिन जब उसको सूचना मिले, अपोजिट पार्टी जो रहता है, ठीक है ना, प्रतिवादी है, तो क्या करेगा, अपनी प्रतिरक्षा में वो 30 दिन के भीतर जब समन की तामील हो जाती है उस पर, ठीक है, नोटिस उसको प्राप्त हो जाता है कि हाँ मेरे खिलाफ क्या हुआ है, कोई एक्शन लिया गया है, तो वहाँ पर जब समन की तामील हो जाएगी उसके 30 दिन के भीतर वह likhit kathan प्रस्तुत करेगा, ठीक है ना, कि अपनी प्रतिरक्षा में कि वह किस प्रकार से अपन, अपने को डिफेंड कर रहा है। ये हो गया। उसके बाद यदि मान लीजिए जो प्रतिवादी था वो किसी कारणवश वो 30 दिन के भीतर करने में असफल रहता है, ठीक है ना, 30 दिन के भीतर लिखित फाइल करने में, लिखित कथन फाइल करने में असफल हो जाता है। अब हो सकता है कहीं भी चला गया, हो सकता है शादी में चला गया हो यार, ठीक है। तो वहाँ पर क्या है कि यदि न्यायालय के अवलिखित किए जाने वाले कारणों से विनिर्दिष्ट किया जाए, लेकिन जो समन की तामील के दिनांक से 90 दिन के बाद का नहीं हो, that means यदि न्यायालय को यदि समाधान हो जाता है कि जो कारण थे वो उचित थे, ठीक है ना, जिसके कारण 30 दिन के भीतर वो फाइल करने में असफल रहा है, तो वहाँ पर 90 दिन के भीतर कोई भी ऐसी डेट दे, दे सकता है न्यायालय जहाँ पर likhit kathan फाइल किया जा सकता है, बट यहाँ पर 90 दिन के बाद का नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो कारण है वो उचित होना चाहिए, तभी वो न्यायालय क्या करेगा, 90 दिन के पहले का क्या करेगा, उसकी एक स-, समय निर्धारित करेगा जहाँ पर वह अपना likhit kathan प्रस्तुत कर सकता है।
ये तो हो गया नॉर्मल केस में। अब मान लीजिए जो वाणिज्यिक विवाद के लिए आते हैं, ठीक है ना, कॉमर्शियल डिस्प्यूट के मामले होते हैं, ठीक है ना, उसके मूल्य के लिए यदि कोई है विवाद, तो यहाँ पर कितना समय अनुज्ञात किया जाएगा? तो यहाँ पर है कि यदि तीस दिन तो नॉर्मल रहता ही है दोनों में, उसके बाद यदि तीस दिन के भीतर भी ये असफल रहता है फाइल करने में, तो वहाँ पर एक सौ बीस दिन तक के कोई टाइम दे सकता है, ठीक है। तो एक सौ बीस दिन के बाद का नहीं होगा, एक सौ बीस दिन के पहले का, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें बताई गई हैं। पहला क्या है कि नब्बे दिन के पहले का होगा, ठीक है, किसमें, नॉर्मल केस में। ले, लेकिन यदि जो दूसरा केस है स्पेशल केस, कि वहाँ पर वाणिज्यिक विवाद के लिए कोई मूल्य से संबंधित विवाद आ गया है, तो वहाँ पर यदि तीस दिन के भीतर कोई likhit kathan नहीं प्रस्तुत करता है तो उसको एक सौ बीस दिन के भीतर कोई भी ऐसी डेट दे दी जा सकती है जहाँ पर वह likhit kathan फाइल कर सकता है। बट यहाँ पर एक सौ बीस दिन के बाद अब उसको फाइल करने का कोई अधिकार नहीं होगा और उसे अन्य दिवस अनुज्ञात नहीं किया जाएगा न्यायालय के द्वारा। यह है आपका नियम एक। उसके बाद बात करें यहाँ पे नियम एक का की, ठीक है ना, नियम वन ए, जहाँ पे बताया गया है कि प्रतिवादी को वे दस्तावेजें पेश करने का कर्तव्य जिन पर उसके द्वारा अनुतोष का दावा किया गया है या निर्भर करता है। अब यहाँ पर डिफेंडेंट जो है वो कौन से ऐसे दस्तावेज हैं उसके पास, ठीक है, कौन सी ऐसे एविडेंस है उसके पास जिसके बिहाफ पे वो क्या करना चाहता है, अनुतोष का दावा करना चाहता है, ठीक है ना। तो उस दस्तावेज को करने का कर्तव्य किसका है, प्रतिवादी का, अर्थात उसकी ड्यूटी है कि जिस दस्तावेज से वह अनुतोष का दावा करना चाहता है उसको वह पेश करे न्यायालय के समक्ष। यहाँ पर जो फर्स्ट है, यहाँ पे क्या बताया गया है कि जहाँ प्रतिवादी अपनी प्रतिरक्षा का आधार किसी दस्तावेज को बनाता है या मुजरा या प्रतिदावा के लिए अपनी प्रतिरक्षा या दावे का समर्थन किसी ऐसे दस्तावेज पर निर्भर करता है जो उसके कब्जे में है, वहाँ वह ऐसे दस्तावेज की सूची में प्रविष्ट करेगा और उसे likhit kathan उपस्थित किए जाने के समय न्यायालय में पेश करेगा। अब वहाँ पर क्या है कि यदि जो प्रतिवादी है अपने प्रतिरक्षा का आधार किसको बनाता है, किसी डॉक्यूमेंट को बनाता है, ठीक है ना, या फिर मुजरा के लिए प्रतिदावा जो है उसके लिए किसी दस्तावेज पर निर्भर करता है, तो वहाँ पर यदि वह दस्तावेज उसके कब्जे में है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या करेगा, एक likhit kathan के साथ उसमें एक सूची बनाएगा कि कौन-कौन से दस्तावेज उसमें शामिल किए जाने हैं जिसके बिहाफ पे वो क्या करेगा, अपना प्रतिरक्षा करना चाहता है। तो वहाँ पर एक सूची प्रस्तुत करेगा न्यायालय के समक्ष likhit kathan के साथ। जब likhit kathan प्रस्तुत किया जाता है उसी के साथ यहाँ पर वह अटैच किया जाएगा। उसके बाद है दूसरा पॉइंट क्या है कि जहाँ ऐसी कोई दस्तावेज प्रतिवादी के कब्जे में नहीं है वहाँ वह जहाँ तक संभव हो सके कथन करेगा कि वह किसके कब्जे में है।
अब मान लीजिए जिस दस्तावेज के आधार पर वह प्रतिरक्षा करना चाहता है प्रतिवादी, अब वहाँ पर क्या है, कोई दस्तावेज ही उसके पास नहीं है, वो किसी अन्य व्यक्ति के कब्जे में है, तो वहाँ पर यह कथन करेगा उस likhit kathan के साथ कि वह जो दस्तावेज है वो किस व्यक्ति के कब्जे में है, ठीक है ना, और उससे कैसे प्राप्त किया जाए, ये सारी चीज़ें वहाँ पे लिखेगा, ठीक है। तो ये न्यायालय के आदेश करेगा कि वहाँ से वह दस्तावेज प्राप्त किया जाए, तो वहाँ से ये दस्तावेज प्राप्त हो जाएगा उसको। उसके बाद है नियम फोर, उपनियम फोर, यहाँ पे क्या बताया गया कि इस नियम की कोई बात ऐसे दस्तावेज को लागू नहीं होगी जो वादी के साक्ष्यों की प्रतिपरीक्षा के लिए पेश किया जाए, ठीक है ना। तो जो इस नियम में बातें बताई गई हैं नियम एक का में, ऐसे दस्तावेज को लागू नहीं होती है जहाँ पर वादी के साक्ष्यों की प्रतिपरीक्षा के लिए पेश किया जाए, ठीक है ना। तो जो वादी है उनके साक्ष्यों के प्रतिपरीक्षा के लिए पेश किया जाना है, ऐसे दस्तावेज पर इस नियम की कोई बात लागू नहीं होती है। और दूसरा पॉइंट क्या है कि साक्षी को केवल अपनी स्मृति ताज़ा करने के लिए सौंपे जाए, ठीक है। तो ऐसे कोई दस्तावेज है जो साक्षी को उसकी स्मृति ताज़ा करने के लिए सौंपे गए हैं, ठीक है ना, कि वह देख सके और उसे पता चल सके कि हाँ कौन से दस्तावेज में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पर ऐसे दस्तावेज को इस नियम की कोई बात वहाँ पर लागू नहीं होती है। स्मृति ताज़ा करने से संबंधित प्रावधान आपका एविडेंस एक्ट में है, ठीक है। उसके बाद नियम छः, नियम छः क्या बात करता है, मुजरा की विशिष्टियाँ likhit kathan में दी जाएंगी। जहाँ तक धन की वसूली के बाद में प्रतिवादी न्यायालय की अधिकारिता की धन संबंधी सीमाओं से अधिक धन की कोई अनिश्चित राशि जो है वादी से वैध रूप से वसूल कर सकता है, वादी की मांग के विरुद्ध मुजरा करने का दावा करता है और दोनों पक्षकार वही हैसियत रखते हैं जो वादी के बाद में उनकी है, वहाँ प्रतिवादी मुजरा के लिए चाही गई ऋण की विशिष्टियाँ देते हुए likhit kathan वाद की पहली सुनवाई पर उपस्थित कर सकेगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो वाद की जब प्रथम सुनवाई होगी तभी वो क्या कर सकता है, मुजरा का दावा कर सकता है। अब यहाँ पे मुजरा क्या होता है, तो यहाँ पे मुजरा का मतलब सेट असाइड करना। अब फॉर एग्जाम्पल ए नाम का व्यक्ति है जिसने क्या किया है, बी नाम के व्यक्ति है उसके अगेंस्ट में कोई केस दायर किया है चार लाख रुपए के लिए। अब यहाँ पर क्या था कि जो बी नाम का व्यक्ति था इससे ए ने कभी पाँच लाख रुपए लिए थे, ठीक है ना। चार लाख रुपए के लिए ए यहाँ पे बात लाता है, लेकिन जो बी है वो मुजरा के लिए दावा करता है कि ए ने उससे पाँच लाख रुपए लिए थे। तो यहाँ पे पाँच लाख रुपए और चार लाख रुपए यहाँ पे सेट असाइड हो जाएगा, तो एक लाख रुपए क्या हो जाएगा, उसका मुजरा कर दिया जाएगा चार लाख रुपए का। अब एक लाख रुपए के लिए इस पर क्या करेगा, ये केस कर सकता है, आगे कार्रवाई की जा सकती है।
ये कहलाता है आपका मुजरा। उसके बाद किंतु उसके पश्चात तब तक उपस्थित नहीं कर सकेगा जब तक न्यायालय द्वारा उसे अनुज्ञा ना दे दी गई हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो मुजरा के लिए बाद ओ, केस फाइल करना है उसको, ठीक है ना, अपना प्रतिरक्षा करना है, तो वहाँ पर ये न्यायालय के अनुज्ञा से ही करेगा, अन्यथा नहीं करेगा। और यदि जो वादी है, सॉरी प्रतिवादी है, वो क्या कर रहा है, मुजरा संबंधी प्रावधान के लिए आवेदन करता है मुजरा के लिए, ठीक है ना, मुजरा का दावा करता है यदि प्रतिवादी, तो वहाँ पर उसकी हैसियत क्या होगी कि यदि मान लीजिए जो वादी है जिस प्रकार से वाद प्रस्तुत करता है उसी प्रकार से वहाँ पर उसकी हैसियत क्या होगी, वो वादी के रूप में वहाँ पे क्या करेगा, मुजरा का दावा करेगा, लेकिन होगा वहाँ पे प्रतिवादी ही, लेकिन जो प्रोसेस होगी उसी प्रकार से की जाएगी। लेकिन यहाँ पे जो मुजरा से संबंधी प्रावधान किया गया है यहाँ पर, ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि धन संबंधी सीमाओं से अधिक धन की कोई अनिश्चित राशि जो वादी से क्या करे, वैध रूप से वसूल कर सकता है। तो यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए जो न्यायालय है उसकी अधिकारिता कितनी है, पाँच लाख रुपए तक की है। तो यहाँ पे जो मुजरा संबंध क्या करना है, आवेदन करना है, दावा करना है, तो वहाँ पर सिर्फ पाँच लाख रुपए तक ही कर सकता है। यदि दस लाख रुपए तक का ये दावा करता है तो वहाँ पर किसी अन्य कोर्ट में जाना होगा, ठीक है ना, इसकी अधिकारिता नहीं है। तो यहाँ पे जिसकी धन संबंधी अधिकारिता होगी वहाँ पर इसे मुजरा संबंधी प्रावधान किए जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर यह भी देखना होगा कि न्यायालय की अधिकारिता है या नहीं, ठीक है ना। उसके बाद मुजरा का प्रभाव क्या होगा, यहाँ पे दूसरा पॉइंट क्या है कि likhit kathan का प्रभाव प्रतिवाद में वाद पत्र के प्रभाव के समान ही होगा। अर्थात जो मुजरा किया जाता है, मैंने अभी ऊपर बताया था कि जिस प्रकार से वाद पत्र प्रस्तुत किया जाता है उसी प्रकार से मुजरा का भी यहाँ पे प्रावधान किया गया है, ठीक है ना, मुजरा के लिए भी दावा किया जाता है। तो यहाँ पर जिस प्रकार से वाद पत्र का प्रभाव होता है उसी प्रकार से जो मुजरा के लिए दावा किया जा रहा है उसका भी वही एक समान रहेगा, ठीक है ना, उसका भी वही प्रभाव होगा जो वाद पत्र का होता है। उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या आता है कि प्रतिवादी द्वारा किए गए likhit kathan संबंधित नियम मुजरा के दावे के उत्तर में दिए गए likhit kathan को भी लागू होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे जो likhit kathan प्रस्तुत किया गया है प्रतिवादी के द्वारा, अब प्रतिवादी ने क्या किया है कि साथ में मुजरा का भी दावा कर दिया है। जब मुजरा का दावा किया है तो जवाब में क्या करेगा वादी, उसको likhit kathan प्रस्तुत करेगा, जवाब देगा। तो यहाँ पर भी जो वादी है उस पर भी वो likhit kathan से संबंधित प्रावधान उसको लागू होंगे, ठीक है ना। जो भी उपबंध यहाँ पे बताए गए हैं उसको भी वहाँ पे लागू होंगे, क्योंकि जो उत्तर दे रहा है वो भी likhit kathan के अंतर्गत आएगा।
उसके बाद है नियम छः का, यहाँ पे क्या है कि प्रतिदा-, प्रतिवादी द्वारा प्रतिदावा। यहाँ पे प्रतिदावा का मतलब क्या होता है? प्रतिदावा का मतलब होता है कि जैसे वादी ने, ठीक है ना, मान लीजिए ए नाम का जो वादी है उसने कोई ऐसा प्रश्न यहाँ पे अराइज कर दिया किसी भी केस में, ठीक है ना, जो भी इसका केस चल रहा है वहाँ पर जो बी नाम का व्यक्ति जो अपोजिट पार्टी का प्रति, प्रतिवादी है वो क्या कर रहा है, उसी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई अन्य क्वेश्चन उस पर वहाँ पे अराइज कर देता है, ठीक है ना। मान लीजिए ए कहता है कि इसको कोई प्रॉपर्टी मिली थी, ठीक है ना, जो सी नाम के व्यक्ति ने इसको ट्रांसफ़र करी थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ए कहता है कि सी ने इसको प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करी थी, लेकिन जो बी है वो प्रतिदावा करता है कि वो ट्रांसफ़र तो हुई थी बट यहाँ पर सी ने नहीं डी ने ट्रांसफ़र की थी, ठीक है ना। तो वहाँ पर क्या कर रहा है, उस दावे का प्रतिदावा कर रहा है कि वहाँ पर इसको ट्रांसफ़र तो की गई थी बट यहाँ पर किसी अन्य व्यक्ति ने ट्रांसफ़र की थी, ठीक है ना। तो क्वेश्चन पे क्वेश्चन करना यह क्या कहलाता है, प्रतिदावा कहलाता है। तो बाद में प्रतिवादी नियम छः के अधीन, अर्थात नियम छः में जो भी बताए गए उपबंध उसके अधीन मुजरा के अभिवचन में अपने अधिकार के अतिरिक्त, यहाँ पे क्या है कि मुजरा के अभिवचन के अतिरिक्त, ठीक है ना, मुजरा संबंधी प्रावधान कहाँ पढ़ा था हमने, नियम छः में पढ़ा था। और यहाँ पे क्या है, नियम छः का है, यहाँ पे मुजरा के अतिरिक्त कोई यदि कोई ऐसा प्रतिदावा किया जा रहा है उसके बारे में यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि उसके अतिरिक्त वादी के दावे के विरुद्ध प्रतिदावे के रूप में किसी ऐसे अधिकार या दावे जो वादी के विरुद्ध प्रतिदावे प्रतिवादी को वाद फाइल किए जाने के पूर्व या पश्चात किंतु प्रतिवादी द्वारा अपनी प्रतिरक्षा परिदत्त किए जाने के पूर्व या अपनी परिरक्षा परिदत्त किए जाने के लिए परिसीमित समय के अवसान हो जाने के पूर्व, अवसान का मतलब समाप्त हो जाने के पूर्व किसी वाद हेतु के बारे में प्रोद्भूत हुआ उठा सकेगा, ठीक है ना। लेकिन ये जो प्रतिदावा उठाया जा रहा है प्रतिवादी के द्वारा, ठीक है ना, क्वेश्चन पे क्वेश्चन उठा रहा है कौन, प्रतिवादी, किसके क्वेश्चन पे, वादी के। तो यहाँ पे ये कब उठा सकता है ऐसा क्वेश्चन, जब वाद फाइल किया जा रहा है, ठीक है ना, उसके उसके पूर्व या पश्चात कभी भी, किंतु प्रतिवादी द्वारा अपनी प्रतिरक्षा परिदत्त किए जाने के पूर्व, अर्थात जब वह प्रति, प्रतिरक्षा परिदत्त करता है, ठीक है ना, वो likhit kathan प्रस्तुत करता है उसके पूर्व या फिर जो अपनी प्रतिरक्षा किया जा रहा है, ठीक है ना, उसके लिए कोई समय डिसाइड किया गया है कि हाँ इतने समय के अंदर आप क्या करेंगे, अपनी प्रतिरक्षा करेंगे, अपने को डिफेंड करेंगे, उसके समय के अवसान हो जाने के पूर्व किसी भी समय में क्या कर सकता है, ऐसा प्रश्न उठा सकता है।
ये बताया गया आपका। उसके बाद परंतु यहाँ पे एक प्रोवाइजो बताया गया है कि ऐसा प्रतिदावा न्यायालय की अधिकारिता की धन संबंधी सीमाओं से अधिक नहीं होगा, ठीक है ना। जो प्रतिदावा उठाया जा रहा है तो वहाँ पर क्या होगा, न्यायालय की धन संबंधी जो भी अधिकारिता होगी, दस लाख की है, बीस लाख की है, तो वहाँ पर क्या है, उससे अधिक की नहीं होनी चाहिए यहाँ पे जो प्रतिदावा किया जा रहा है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है, ऐसे प्रतिदावे का प्रभाव प्रतिवाद के प्रभाव ही समान होगा, ठीक है ना। जो प्रतिदावा किया जा रहा है उसका प्रभाव क्या होगा, जो प्रतिवाद था उसी के समान होगा, जिससे न्यायालय एक ही वाद में मूल दावे और प्रतिदावे दोनों के समान अंतिम निर्णय सुनाने के लिए समर्थ हो जाए, ठीक है ना। जो प्रतिदावा प्रस्तुत किया गया है वो और जो लिखित कथन प्रस्तुत किया गया था स्टार्टिंग में, वहाँ पर वो दोनों क्या करेगा, न्यायालय एक ही केस में और सुनेगा, ठीक है ना, और एक ही केस का पूरा निर्णय एक बार में सुना सकता है। उसमें न्यायालय न्यायालय को क्या है, इतनी पावर है, ठीक है ना, कि जो मूल दावा है उसको भी क्या कर सकता है, सुन सकता है एक साथ, और जो प्रतिदावा किया गया है बाद में उसको भी दोनों को एक साथ सुन के निर्णय सुना सकता है न्यायालय। उसके बाद है फोर्थ पॉइंट क्या है कि प्रतिदावे को वाद पत्र के रूप में माना जाएगा और उसे वही नियम लागू होंगे जो वाद पत्रों को लागू होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जो प्रतिदावा किया जा रहा है उस पर कैसे नियम लागू होंगे, जो वाद पत्र में लागू होते हैं। जैसे हमने मुजरा संबंधी प्रावधान पढ़ा था कि जो मुजरा से मुजरा का दावा किया जा रहा है यदि प्रतिवादी के द्वारा, तो likhit kathan कौन प्रस्तुत करेगा, उसका जवाब कौन देगा, वादी देगा, और वादी को वहाँ पे कौन से नियम लागू होंगे, जो likhit kathan संबंधित हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि प्रतिवाद प्रतिदावा किया जा रहा है किसके द्वारा, प्रति प्रतिवादी के द्वारा, तो यहाँ पर नियम किसके लागू होंगे, वाद पत्र वाले नियम लागू होंगे जो वादी के द्वारा यदि वहाँ पर लागू होते हैं, ठीक है। यहाँ पर उसका अपोजिट है। उसके बाद नियम छः खा, यहाँ पे क्या है कि प्रतिदावे का कथन किया जाना, जहाँ कोई प्रतिवादी प्रतिदावे के अधिकार का समर्थन करने वाले किसी आधार पर निर्णय करता है, वहाँ वह अपने लिखित कथन में यह विनिर्दिष्टता कथन करेगा कि वह ऐसे प्रतिदावे के रूप में कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है कि यदि जो प्रतिवादी है वो क्या कर रहा है, कोई प्रतिदावा प्रस्तुत कर रहा है, तो वहाँ पर उससे पहले उसको क्या करना होगा, उसको likhit kathan के साथ उसमें ऐसा कथन करना होगा कि हाँ वह प्रतिदावा कर रहा है, ठीक है ना। प्रतिदावे के रूप में ऐसा कथन करना चाहता है तो वहाँ पर क्या करेगा, वह ऐसी कथन को उसमें लिखित कथन के साथ अटैच करके वहाँ पे सबमिट करेगा। उसके बाद नियम छः घा, ठीक है ना, सिक्स डी, यहाँ पे क्या किया गया है, बाद के बंद कर दिए जाने का क्या प्रभाव होगा।
यदि किसी ऐसे मामले में जिसमें प्रतिवादी कोई प्रतिदावा उठाता है और वादी का वाद रोक दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है, खारिज कर दिया जाता है, तो ऐसा होने पर भी प्रति-, प्रतिदावे पर कार्रवाई की जा सकेगी। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि यदि मान लीजिए किसी भी मामले में जिसमें क्या किया गया है, प्रतिवादी के द्वारा कोई प्रतिदावा उठाया गया है, क्वेश्चन पे क्वेश्चन उठाया गया है, वहाँ पर क्या करेगा, यदि मान लीजिए वादी का वाद रोक दिया जाता है या बंद कर दिया जाता है या खारिज कर दिया जाता है, ठीक है ना, जब प्रतिदावा उठाया गया है तब तक के लिए हो सकता है न्यायालय क्या करे, वादी का जो वाद है चल रहा था उसको बंद, खारिज या रोक दे, तब यहाँ पे क्या होगा, जो प्रतिदावा है उस पर कार्रवाई की जा सकती है। ये बताते हैं आपका नियम सिक्स डी। उसके बाद है नियम एट। नियम एट क्या बात करता है, प्रतिरक्षा का नया आधार। यदि मान लीजिए प्रतिरक्षा का कोई भी ऐसा आधार जो बाद में के संसित किए जाने के या मुजरा का दावा करने वाले likhit kathan के या प्रतिदावा के उपस्थित किए जाने के पश्चात पैदा हुआ हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे तीन चीज़ें बताई गई है। फर्स्ट क्या है, वाद के संसित किए जाने के, या दूसरा मुजरा दा, का दावा करने वाले likhit kathan के, या फिर तीसरा क्वेश्चन पे क्वेश्चन वाला आ गया आपका कि प्रतिदावे के उपस्थित किए जाने के पश्चात। तो यहाँ पर इन तीनों के पश्चात यदि कोई ऐसा क्वेश्चन एराइज हुआ है, नया आधार आपको मिला है प्रतिरक्षा करने का, तो वहाँ पर यथास्थित प्रतिवादी या वादी द्वारा अपने likhit kathan में उठाया जा सकेगा। ठीक है, यहाँ पे दोनों को पावर दिया गया है, किसको, डिफेंडेंट को और प्लेंटिफ, अर्थात प्रतिवादी और वादी दोनों को यहाँ पे पावर दी गई कि वो likhit kathan में क्या कर सकते हैं, यदि नया आधार उनके पास आया है प्रतिरक्षा करने का, डिफेंड करने का, तो वहाँ पर इसे कथन को उठा सकते हैं, किसमें, likhit kathan में। ये बताया गया आपका रूल एट में। उसके बाद देन आफ्टर आप आते हैं नियम टेन। ठीक है, यहाँ पे क्या बताया गया है कि जब न्यायालय द्वारा अपेक्षित किए जाने पर likhit kathan करने में पक्षकार असफल रहता है तब प्रक्रिया क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि जब न्यायालय द्वारा कोई ऐसा समय अपेक्षित किया गया है likhit kathan करने के लिए, ठीक है ना, और वहाँ पर likhit kathan करने में क्या पक्षकार जो हैं वो असफल रहते हैं, वहाँ likhit kathan प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं, तब वहाँ पर क्या प्रोसीजर होगा कि जहाँ कोई पक्षकार जिससे likhit kathan नियम एक या नियम दस के अधीन अपेक्षित किया गया है, ठीक है, तो नियम एक में हमने पढ़ा था जो likhit kathan, और उसके बाद नियम नौ, इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है ना। वहाँ पर क्या है कि यदि न्यायालय ने क्या किया, कोई ऐसा समय डिसाइड कर दिया, ठीक है ना, समय प्रिस्क्राइब कर दिया कि वहाँ पर इतने समय के भीतर आपको likhit kathan प्रस्तुत करना है, बट वहाँ पर क्या हुआ कि जो न्यायालय है, सॉरी, वह नियत समय के भीतर उपस्थित करने में वो असफल रहते हैं, वहाँ पर न्यायालय उसके विरुद्ध निर्णय सुना सकेगा या वह जैसा ठीक समझे, और ऐसा निर्णय सुनाए जाने के पश्चात डिक्री तैयार की जाएगी।
ठीक है, यदि मान लीजिए न्यायालय ने क्या किया है, टाइम डिसाइड कर दिया है कि आपको likhit kathan प्रस्तुत करना है, बट जिसको ऐसा डायरेक्शन दिया गया था उसने क्या किया, ऐसा likhit kathan प्रस्तुत नहीं किया, तो वहाँ पर जो न्यायालय है उसके विरुद्ध निर्णय सुना सकता है। और जब निर्णय सुना देगा उसके बाद क्या करेगा, उसके पश्चात डिक्री तैयार की जाएगी न्यायालय के द्वारा। उसके बाद यहाँ पे ये था हमारा order 8। यदि आपको समझ में आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियोस नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching legalization sir.